हेलो किसान भाईयों कैसी हो आपको हम मिलाएंगे जो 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 रप आलीवाल है और उनसे मिलाएंगे आपको पूरी ट्रेक्टर की इन्फोर्मेशन वह आपको प्रवाइड कराएंगे और पूरी की मतलब की चीज़ के टेक्निकार ट्रेक्टर है जिए इसकी बिल्ड सब्सक्राइब करें तो दोस्कों वीडियो को देखें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें तो चलिए स्टार्ट करते हैं इस ट्रेक्टर का रिव्यू करें करें आएम तोस्क्राइब करें अजया यह कि ़ंदे फूर करें तोस्क्राइब का रिए प्राइबस प्राइब करें तो चया जुछ में जिए टते हैं आएगा थार्ष्टर इस जह दोस्क्राइबस झाल जो जाँ सिर्धाइक जो ना जार टींदांट और गंधर टार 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 पूर्ण कारी देते हैं जिससे आपको बहुत ज्यादा आसानी हो जाए कि हमें खरीदना चाहिए ट्रेक्टर या नहीं खरीदना चाहिए हैं जी सुरब जी ट्रेक्टर के बारे में अच्छी तरीके से इंफॉर्मेशन दीजिए तो इस आप अ में आपा इपनी स्थिर्टर के इंजन से अब मैं ऐसे वाग्नेशन डिया गया है जो 223500 काया और 2100 नथे गरां करते हैं जो तीन सिलिंडर में है और 40 HP की पावर जेनलेट करता है और इसमें आप देख सकते हैं आपर पोस्ट कमपनी का इन लाइन पॉम्प दिया गया है और इसमें यहाँ पर जो डिजल होता है उससे पानी को अलग करने के लिए बटर सपरेटर दिया गया है इस ट्रेक्टर की फ् स्टेली कोंस्ट्रेट में स्टाइब का किर वोक्स दिया गया है जिसमें आ आड आगे के और दो पीछे के गेर दिये गए हैं कि वस्टेक्टर के स्टीलिंग के अगर बात करें तो इस ट्रेक्टर में पावर और मेकनिकल दोनों टाइप के स्टीलिंग को उप्षन आपको मिल जाता है और इसको आप एड़िस भीकर करते हैं sinceiblhaus कर तक्ते हैं यहां पे करने कभी आपको Lock मिल जाता है और यहां पर फीट लीवर मिल जाता है और इसमें पर एक टूल बोक्स दिया गया है जो रभी मजबूत और लोहे का है इस्टेटर में आप अपने टूल आरामसे रख सकते हैं यहाँ पर बात करें स्टेटर के स्टेरिंग के डिजाइन की तो आप देख सकते हैं इसमें बहुत ही डिजाइन का Steering दिया गया है और यहां पर इसमें आपको ट्राकस्टार की जो ब्रैंडिंग है वो मिल जाती है और यहां पर इसके एडलाइज और इंडिकेटर कोन करने के लिए यह सुना जया गया है और अभी हम स्ट्रक्र की आवाद सुनाते हैं कि अच्छा कि अच्छा कि अच्छा कि आप देखिए फिर से स्टार्ट करके दिखाता हूं एक ही सेल्फ में स्टार्ट गाता है देखिए इस त्रेक्टर में अगले टायर 616 के दिए गए है और पिछले टायर 136 8 HP की पीटियो दी गही है जो 540 रपीम पर काम करती है और इस ट्रेक्टर की लिप कपस्टिटी चोदा सो किलोगराम है और यहां पर आपको लिफ्ट में त्री पॉइंट लिंकेज मिल जाता है प्रोली की लाइट वगेरे के लिए पावर सोकिट मिल जाता है जिससे आप प्रोली की लाइट वगेरा को पावर दे सकते हैं है जो की बहुत ही अच्छी रोजनी परदान करता है जो कुल लंबाई है वो 345 मिलीमिटर है और इसकी चोड़ाई की बात करें तो इस ट्रेक्टर की वजन आए 1835 किलोगराम इसका वजन है जानते हैं इस ट्रेक्टर की कीमत क्या है बताई अनली जो ट्राइक स्टार पांस सब्सक्राइब करते हैं वह है इस एजन्सी से ट्रेक्टर खरीज सकते हैं इस एजन्सी का पूरा एड्रेस में डिस्क्रिप्सिन में दे दूंगा बाकी आपको वीडियो पसंद आई हो तो लाइक करें सेर करें और हमें कमेंट करके बताएं कि आपको वीडियो कैसी लगी और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें